Now we are doing the another entry जो हम बोल रहे थे कि ट्रांजैक्शंस करनी है, सारी ट्रांजैक्शन समझनी है, तो उसमें एक पार्ट आता है बैंकिंग ट्रांजैक्शन का। अगर बैंक से लेना देना कर रहे हैं तो क्या है, सिंपल आप समझो, ये दो चार तो लिखी है, उसके अलावा भी मैं समझाऊंगी और क्या होती हैं। देखो, पेड टू सप्लायर, बैंकिंग का मतलब आपने चेक पे किया है, सिंपल, आप जिसको भी पे करोगे वो हमारा क्रेडिटर है, तो वो क्रेडिटर हमारा ख़त्म हो रहा है अब, क्योंकि हम उसको पेमेंट कर रहे हैं, तो क्रेडिटर डेबिट हो जाएगा। टू बैंक, हमारे बैंक से पैसा जा रहा है तो बैंक अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा। सिंपल है, हमारे क्रेडिटर को हमने पेमेंट कर दिया चेक से, तो हम किसी को भी चेक इशू करें अगर, चेक इशू करे अगर, तो ये एंट्री आएगी पेड टू सप्लायर या कुछ भी, तो that person जिसको भी इशू कर रहे हैं, that person account is debit to bank हम दे रहे हैं। Then cheque received from a customer, एक कस्टमर से हमें चेक मिला है, सेम डे बैंक, अगर सेम डे हमने बैंक में डाल दिया है तो हमारे बैंक में पैसा आ गया है, सो हम लिखेंगे bank account debit to that customer account. Simple है, कस्टमर अकाउंट। अगर हम सेम डे पे डिपॉजिट नहीं करेंगे तो हम उसको ट्रीट करेंगे एज चेक इन हैंड। उसे कैसे ट्रीट करेंगे? Cheque in hand, cheque in hand. हमारे हाथ में क्या आया? चेक आया in hand to that customer. उस कस्टमर ने हमें ये चेक दिया है। जब हम इस चेक को डिपॉजिट करवाएंगे, जब भी डिपॉजिट करवाएंगे तब हम लिखेंगे बैंक अकाउंट डेबिट। जब भी डिपॉजिट करवाओ, पाँच दिन के बाद, सात दिन के बाद, महीने के बाद, जब भी नाइन्टी डेज मिलते हैं हमें, तो bank account debit to cheque in hand. ये समझना पड़ेगा। जब तक हम उसे बैंक में डायरेक्टली डाल देते हैं तो बैंक टू कस्टमर हो जाएगा, पैसा आया है वो कस्टमर से पैसा आया है, इसीलिए हमारा डेटर कम हो गया है, उससे पैसा रिसीव हो गया है, तो बैंक टू कस्टमर। लेकिन अगर हमने उसको सेम डे बैंक में नहीं डाला है तो cheque in hand to customer, bank to cheque in hand, वो ध्यान रखना है। डिसऑनर हो गया अगर मेरा चेक, ठीक है, ये हुआ मेरा फर्स्ट पार्ट, ये हुआ मेरा सेकंड पार्ट, ठीक है, ये सारा। थर्ड पार्ट, अगर मेरा डिसऑनर हो गया, मेरा बैंक अकाउंट में पैसा कम हो जाएगा उस कस्टमर की वजह से, वो कस्टमर से वापस लेना बनता है हमको, वो वापस डेटर बन जाएगा हमारा। सो सिंपल है, कस्टमर अकाउंट बेसिकली जो आप ऊपर लिख रहे थे उसकी रिवर्स एंट्री होगी। देखो ये उसने पे किया था तो आपने क्या लिखा था, बैंक टू कस्टमर। अब उसने पे नहीं किया, इनडायरेक्टली उसका पेमेंट कैंसिल हो गया है, तो उसको हमने रिवर्स कर दिया, तो ये डिसऑनर की एंट्री है। कौन सी? डिसऑनर की entry. Now cheque received from Ram paid to Shyam, मिला था राम से, दे दिया श्याम को। Who is the receiver, who is the giver?
सोचो, रिसीवर कौन है? श्याम। गिवर कौन है? राम। सिंपल। एंट्री क्या थी? Debit the receiver, credit the giver. Simple है। तो श्याम को मिला है, इसीलिए श्याम अकाउंट डेबिट हो जाएगा टू राम अकाउंट, राम में से चला गया। He is the receiver, he is the giver. Simple है, एक से लिया दूसरे से दिया। अब इसके अलावा भी कुछ ट्रांजैक्शन होती है, ये समझ में आ गई ना। सप्लाई को पे किया तो बैंक अकाउंट से गया तो बैंक क्रेडिट कर दिया, मिला तो बैंक डेबिट कर दिया टू कस्टमर, लेकिन हमने उसको सेम डे पे चेक नहीं डाला है बैंक पे, तो चेक इन हैंड रखेंगे, जब डालेंगे तब bank to cheque in hand कर देंगे। डिसऑनर हो गया तो इसको उल्टी एंट्री, बैंक टू कस्टमर की जगह कस्टमर टू बैंक। अगेन एक से लिया दूसरे को दिया, तो जिसको दिया वो ऊपर, जिससे लिया वो नीचे। Simple, the receiver and the giver. अब कुछ और ट्रांजैक्शंस भी होती हैं कैश और बैंक में। ऑफिस यूज़ के लिए, ऑफिस यूज़ के लिए क्लियरली ध्यान रखना, ऑफिस यूज़ के लिए अगर आप पैसा निकालते हो बैंक से, सो आप लिखोगे cash account debit to bank. Simple है, cash account debit to bank, cash आया due to bank. Again office में से पैसा डिपॉजिट करवाते हो बैंक के अंदर, डिपॉजिट करवाया, ये क्या किया, निकाला, डिपॉजिट करवाया तो bank account debit to cash, हमारा कैश चला गया बैंक के अंदर। ये क्या किया हमने, विड्रॉ किया है, विड्रॉ किया है फॉर ऑफिस यूज, ये डिपॉजिट किया है, ठीक है, डिपॉजिट किया है। Other than this, personal use के लिए अगर प्रोप्राइटर ने कुछ पैसा निकाला बैंक से तो सिंपल, पर्सनल यूज के लिए अगर प्रोप्राइटर ने पैसा निकाला बैंक से तो उसको हम लिखेंगे drawings, drawings account debit to bank. Simple, bank में से पैसा गया due to personal reason. So office है तो cash to bank, bank to cash, deposit या विड्रॉल, पर्सनल है तो ड्रॉइंग टू बैंक। इजी है ट्रांजैक्शन, देख लो एक बार दोबारा से, बैंक कहाँ डेबिट हो रहा है, कहाँ क्रेडिट हो रहा है। बैंक एक एसेट है, बढ़ेगा तो डेबिट, कम होगा तो क्रेडिट, ठीक है। यहाँ पे कम हुआ है, पैसा जा रहा है, यहाँ पैसा आ रहा है, इसलिए डेबिट हुआ है। सेम वे यहाँ पे, ठीक है, इजी है। इसके बाद और ट्रांजैक्शन करते हैं, सभी ट्रांजैक्शन समझनी है, ओपनिंग है अभी और है, धीरे धीरे समझते हैं, प्रैक्टिस करते रहेंगे।